हेलो बच्चो मैं हूँ 205 पाट साला डॉट लाइब में आपका स्वागत है आज हम दो देखेंगी 3.2 एक्सरसाइस क्लास 10 का पहला हम दो करेंगे पहले का हम लास्ट में करेंगे सकेंड वाले का अभी हम दो देखेंगे सल्यूशन ठेक है चलिए स्टार्ट करते हैं इस स्क्रीन में क्या कह रहा है आप लोग देखिए इस स्क्रीन में आपको दिखता होगा दूसरे स्क्रीन पर जिसमें कैमरा चालू है साइन एक्स इक्वर्ट तो 3 अपॉन 5 एक्स लाइए इन सेक्ट क्वाडरेंट कॉसर नमर टू यह कह रहा है है ना तो स्लूशन कैसे हम लोग लिखेंगे इसका पहले हम लोग फॉर्म्रा लिख लेंगे साइन एक्स स्क्वाइए ठीटा प्लस कॉस स्क्वाइए ठीटा एक्वल टू वन तो हमें उको साइन एक्स काव कॉस स्क्वाइए ठीटा में कनवर्ट करना है तो क्या करेंगे 1 minus sin square theta फिर cos square theta equal to 1 minus sin square theta कर लेंगे तो sin square theta हम लोगे सामने sin square theta हम लोगे सामने उसको हम लोग कर लेंगे 1 minus 3 upon 5 का whole square ठीक है फिर हम लोग cos square theta equal to 1 upon 1 minus 9 upon 25 तो 25 का में LC हम लेंगे 25 minus 9 तो 16 upon 25 फिर हम लोग कर ये square था इसको हम लोग root में लिख लिए हैं तो root में लिखने के बाद 4 upon 5 plus minus ये वाला आपने table देखा ही होगा कि मैं आपको बुक में दिखाता हूँ this table quadrant sign scheme ये वाला आपने देखा ही होगा अपने बुक में भी या टीचर बताएं होंगे कि question हम लोग का क्या कह रहा है कि हम लोग का second quadrant में ही plus minus मतलब साइन और कॉसेक में बस पॉजिटिव चार्ज रहेंगे और हम लोग को आंसर क्या आया है 4 upon 5 plus minus तो इसमें हम लोग क्या है कॉस और कॉस हम लोग का निगेटिव होता है तो minus 4 upon 5 हो जाएगा फिर कॉसेक का निकालेंगे 1 upon sin ठीटा और sin ठीटा का देखे वैल्यू यहाँ पर दिया गया है sin x कलतो 3 upon 5 तो 3 upon 5 लिख देंगे रेसे प्रोकल हो जाएगा 5 upon 3 फिर यहाँ पर कॉसेक का निकाला है कॉसेक का देखे सीधे आंसर लिख दिया गया है है न फिर हम लोग सेक ठीटा एक्वल टू 1 upon कॉस ठीटा तो कॉस ठीटा का हम लोग का आंसर आ चुका था minus 4 upon 5 फिर minus 4 upon 5 को रेसे प्रोकल का 5 upon 3 सेक का निकाल लिए सेक का ही हम लोग निकाल हुए हैं अच्छे से बताने के लिए फिर टैन ठीटा का साइन अपॉन कॉस ठीटा यह निकाल लेंगे तो टैन ठीटा निकाल जाएगा फिर यहां पर देखिए यह निकाल लेंगे ओके यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो धन्यवाद आगे वाली वीडियो में हम देखेंगे आपको अप्डेट मिल जाएगी थैंक यू